नमस्कार दोस्तों, हम इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे हम किसी भी कंपनी का, किसी भी रजिस्टर्ड कंपनी का मास्टर डेटा, जो मास्टर डिटेल्स होती है वो चेक कर सकते हैं। तो मास्टर डिटेल्स में क्या क्या आता है? एक तो corporate identity number, CIN number, company का नाम, आरओसी कोड हो गया, कैटेगरी क्या है कंपनी की, authorise capital, paid up capital, number of members, कब बनी थी, date of incorporation, registered address, email ID, last AGM कब हुई थी, डेट ऑफ बैलेंस शीट क्या है, लिस्टेड है कि नहीं, ईमेल आईडी सब चेक कर सकते हैं। तो ये डेटा पब्लिकली अवेलेबल है और लीगल एक्सेस करना बहुत ही आसान एक्सेस करने के लिए सबसे पहले ब्राउजर पे जाइए, गूगल पे टाइप कीजिए mca.gov.in, क्लिक कीजिए। ये देखिए ऑफिशियल वेबसाइट आ गई Ministry Of Corporate Affairs की, क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही ये ऑफिशियल वेबसाइट आ गई, हमें लिंक डिस्क्रिप्शन में भी ऐड कर देंगे। अब माउस का कर्सर यहाँ रखिए एमसीए सर्विसेज पे, यहाँ पे लिखा है master data view company all LLP, view company और LLP master data. ये LLP है लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप। आपको दोनों का चेक करना है, किसी भी एक का चेक करना है तो यहाँ पे क्लिक कीजिए, व्यू कंपनी पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, कंपनी का नाम डालना है। आपके पास कंपनी का नाम होना चाहिए या तो सिन नंबर होना चाहिए। सिन नंबर होता है कॉर्पोरेट आइडेंटिटी नंबर। कंपनी का नाम अगर सर्च करना है तो यहाँ पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे कंपनी का नाम डालिए। ध्यान रखिए कंपनी रजिस्टर्ड होनी चाहिए। हमने नाम डाला, आप सर्च पे क्लिक कीजिए। क्लिक करते ही कंपनी की डिटेल्स आ जाएंगी। ये देखिए कंपनी का नाम आ गया और कंपनी का आईडी आ गया जो सिन नंबर है। अब इस पे क्लिक कीजिए ताकि आप इसका मास्टर डेटा चेक कर सकें। अब देखिए दोनों ऐड हो गए फील्ड्स। अब एक कैप्चा डालिए सिक्योरिटी के लिए, सबमिट पे क्लिक कीजिए। सबमिट पे क्लिक करते देखिए सब कुछ आ गया data, CIN number, company name, ROC, registration number, category क्या है, सब कैटेगरी क्या है, authorise capital, paid up capital, registered address सब आ गया, ईमेल आईडी आ गया। यहाँ पे देखिए डायरेक्टरी सिग्नेटरी की डिटेल्स आ गई, कौन से कौन से डायरेक्टर है उनका DIN नंबर आ गया, नाम आ गया, कब बने थे वो डायरेक्टर ये आ गया, सारी डिटेल्स आ गई। तो दोस्तों हमने इस वीडियो में देखा कि मास्टर डेटा क्या होता है, मास्टर डिटेल्स क्या होती है कंपनी की, और हम कैसे आसानी से किसी भी कंपनी की मास्टर डिटेल्स एक्सेस कर सकते हैं लीगली, जो कि सरकार ने खुद ही सर्विस प्रोवाइड की है। सरकार की वेबसाइट है ministry of corporate affairs, mca.gov.in, वहीं पे अवेलेबल है। तो दोस्तों धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को ज़रूर Subscribe कीजिए।